The Ultimate Sports में आप सभी को अभिषेक सरकार का नमस्कार। तो commonwealth games के 92 साल के इतिहास में भारतीय लॉन बॉल्स महिला टीम पहली बार फाइनल में पहुंच चुकी है। टीम ने न्यूजीलैंड जैसी मजबूत टीम को 16-13 से हराया। भारतीय खिलाड़ी लवली चौबे, पिंकी, नयनमोनी शैकिया और रूपा रानी टिर्की ने शानदार प्रदर्शन किया। कुछ खिलाड़ियों ने तो सावन का सोमवार व्रत भी रखा था। मैच के बाद खिलाड़ियों ने कहा कि भोले बाबा की कृपा से ही हम फाइनल में पहुंचने में सफल रहे। भारतीय टीम चौथी बार लॉन बॉल्स में भाग ले रही है। पहली बार टीम ने 2010 में दिल्ली में हुए commonwealth games में हिस्सा लिया था। तब भारतीय टीम ने सेमीफाइनल तक का सफर तय किया था। दोस्तों, सबसे अहम बात यह है कि खिलाड़ियों ने बताया कि पिछले तीन बार से कामयाबी नहीं मिलने के कारण हमें सरकार से कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा था। बर्मिंघम की तैयारी lawn bowls federation of India के सहयोग से पाँच महीने पहले यमुना स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में शुरू हुई थी। इस कॉम्प्लेक्स को 2010 के commonwealth games के दौरान लॉन बॉल्स के लिए ही तैयार किया गया था। तब ऑस्ट्रेलियाई कोच ने एक साल का प्रशिक्षण दिया था। उसके बाद से टीम को कोई कोच नहीं मिला। खिलाड़ियों ने बिना कोच से ही प्रैक्टिस किया। वहीं बर्मिंघम में भी टीम टूर्नामेंट से चार दिन पहले ही पहुंची। चार दिन में ही टीम ने ग्रीन ग्राउंड पर जमकर अभ्यास किया, जिसका फायदा उन्हें मिला। टीम के खिलाड़ियों ने बताया कि सेमीफाइनल में जीत का केवल यही मंत्र था कि इस बार तो मेडल लेकर ही जाना है और अपना बेस्ट देना है। सभी ने एक दूसरे की हौसला अफजाई की और सभी ने अपना हंड्रेड परसेंट दिया। तो आशा करते हैं कि हमारी लॉन बॉल की टीम फाइनल भी जीते और एक और गोल्ड मेडल इंडिया को दिलाए, वरना सिल्वर से भी इंडिया गर्व महसूस करता है। जय हिंद।